शुभा बिहानी ओम स्वास्ति प्रजाब्यह परिपाल यंताम नैये नमारगे नगतम महिशा गोब्रा मडे व्याह सुभमास्तु नित्यम लोका समस्ता सुखिनो भवन्तु अखंड मंडलाकारं व्याप्तमेन चराचरं तत पदम दर्शितम येना तसमै श्रे गुरवे नमाह समाद्रणी या दर्शक्वरिन प्रवातकालिन हार्दिक अभिवादन इमेज च्यानल को सुभविहानी कारेक्रम मारफत आमे उपस्थित बैशाके का छौँ? आमिले श्रीमद भगवद गीता को बारेमा निरं तर विचार बिमर्श गर्दय आयका छौँ? गीता को दिवितिय अध्याय दोस्रो अध्याय को 79 श्लोक एस बंदा अगाडि यहां भगवान श्रीकृष्ण र अर्जुन को भीच मा जुन संबाद प्रश्ण प्रतिप्रश्ण चली राखे को छौँ? अर्जुन ले जिग्याशा प्रस्तोत कर दाई छन अनिती जिग्याशा प्रति भगवान श्रीकृष्ण ले समाधान दिनु बाईको छौँ? रग मानिसलाई आत्म सम्यमी बन्नु पर छ अर्थात इंद्रियार मनलाई आपनो बसमा राखना शकनु परदा छौँ? जशले इंद्रियार मनलाई सम्यमीत गर्ना सक्दा छ त्यो ब्यक्ति लाई? स्थित प्राज्या अर्थात जशको बुद्धी पनी स्थीर भायको उन्छा। बनेर यो बन्दा आगाडी बताई शके पाछी एस अगीको संदर्वमा आत्म सम्यम ताको बारेमा उपदेश गरी शके पाछी यो उन्हान सत्तरियां स्लोक मा बगवान ले बन्नों छा। तिसो बने आत्म सम्यमी अर्थात जशले आपनो इंद्रियार मन लाई आपनो बसमा राखना सके को छा। तिस्तो ब्यक्ति जशलाई यहां सम्यमी वदेर नाम दिनों छा। इंद्रियार मन लाई आपनो बसमा राखना सके को व्यक्ति लाई तिस्तो मानव लाई सम्यमी वदे तिस्ताती सम्यमी व्यक्ति र अन्या साधारण व्यक्ति अर्थात जशले आपनों इंद्रियार मन लाई नियंत्रण मा गटने वई नापनों इंद्रियार मन को निमित्त कार्या गरेका छन्द इद्धुई में बिन्न तके छता यहां बिविन्न साधना बाट बिविन्न लाम अभ्यास बाट मात्रै आत्म सम्यम करना सकी छा इंद्रिया लाई बश्मा राखना सकी छा मन लाई नियंत्रणमा करना सकी छा तेसको लाम प्रक्रिया छा अलिकती साधनार अभ्यास नवाई कना मानी स्थेस्मा अभ्यास्त बनना सक्दोई न तेस कारण यहां तेती देरे लामो तपश्या गरेर साधना गरेर अभ्यास गरेर अनि बिभिन्न बोग्र बिलासिता लाई बाउतिक शुख बोग्र लाई पनी त्याग गरेर इंद्रिया का विशयरु बाट ताडा रोयर इ बिभिन्न तरीका बाट मात्राई आत्म सम्यम उन्छा पने एती लामो तेरे अभ्यास गरेर प्राप्त गरेको त्यों सम्यम ता जसले त्यों सम्यम ताला प्राप्त गरेको चा तेसता ब्यक्ति रग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग् आपनो मन लाई मात्रप्रसन गरावने कारिया करेकोछा। आपना इन्रीय अरूलाई खुशी बनावनाको निमित्ता बनेर तेसके निमित्ता मात्रई कारिया गरदे राखेकोछा। तेस तालाई साधारण व्यक्ति। ती दुई में बिन्नता के छता यहां बगवान श्री कृष्णा ले तेही कुरा बन्नों छ या निशा सर्वभूतानाम तस्याम जागर्ति सम्यमी यस्याम जागर्ति भूतानी सा निशा पश्यतो मुनेहे यहां बगवान ले बन्नों छ जसले जो तेस्ता आत्म सम्यमी व्यक्ति चान ती आत्म सम्यमी व्यक्ति को निवित्त या निशा सर्वभूतानाम यहां भूतासब्दाले भूता बने को प्राणी यरुको बाचक यहां भूतासब्द किन प्राणी यरुको बने सम्पुर्ण सर्व भूत बन्नाले यो चराचर जगत्मा भाईका यो विश्व ब्रम्मांडमा भाईका शम्पुर्ण प्राणी यरुको यहां मानम मात्रैला बनिये को छाईना अन्या पसुपक्षी बिविन्न जनावर हरु ती सबैलाई सर्व भूता बनेर बनियो रती सम्पुर्ण प्राणी हरुको निमित्त मानम सहित सम्पुर्ण प्राणी यरु तीनी यरुको निमित्त या निशा जो रात हुन्छ जसलाई उनियोरले रात मानेका हुन्छन अर्थात सम्यमी व्यक्ति हरुले मानव जीवन प्राप्ता करी शाके पाछी अथवा अन्य बिविन्न प्राणी को जीवन प्राप्ता करी शाके पाछी तियो जीवन मा आहार बनेको भोजन करने काम, खाना खाने, निद्रा, शुतने काम, भय, डर, मैथुन इकारिय अरुता सम्पुर्ण प्राणी अरुले गरने गर छन्छन्छ जो मानीस इकार्यमा मात्रई आपनो जीवन को कल्याण को निमित्ता सोचे रह वही न, तियो जीवन को एउटा कल्याण को मारग लाई बिरिशे रह, जसले आपनो जीवन मात्रई खाना खाने, शुतने रा भावतिक शुखा सुभिदा लाई मात्राई आपनो शरीर को तिवतिको निमित्ता मात्राई कारिया करदै आयको छा बने तियो कारियात तेस्था काम अरुत विविन्न प्राणी अरुले पनी करचान। पतोकश अरुले पनी करने कर्चान। खाना खाने काम, शुत ने काम। तेस्था दर आउने काम। atom शरीर केीकपनी करचान। यदि ती का मात्रई मानवले गर छा बने तियो मानव्र अन्य पशुपक्षी अरुमा केई पनी बिन्नता छाई नौ तेसकारन ती सबय लाई यहां एक मुष्ट रुपमा ती सबय लाई बताऊ नाको लागी सरब भूता नाम बने रा सरब भूता सब्धा को प्रयोगियां भ जुन दिन प्राप्ता वाएको छा अर्था जुन जीवन प्राप्ता वाएको छा तियो जीवन लाई आत्म सम्यमी व्यक्ति अरुले तेसलाई दिन मानदाई नं तेलाई रात मानचन कीना बने यहां रात बने को निशा बने को अंधकार को शुचा को निशा वनेको अज्ञान्ता को सुचा को जहां चेतना रहीत उंचमानिश त्यों अंदकार ले गर्दाखरी जशरी इतियां को बास्तमिक बस्तु लाई देखना सकी तैना तेस्ते गरी अज्यान ताले गरदा खेरी पनी जीवन को बास्तमिक तालाई बोद करना न सकेरा यती महत्तो पुर्ण जीवन लाई के बल प्राणी अरुले अन्य पशुपक्षी अरुले जस्ताई मानवले पनी जीवन प्यातित गारेगो शा बने टेव उसको निमित्ता दीन वहीना ते उसको निमित्ता बास्तमिक जीवनको यहुटा मार्गा क्वरने अवसर βहीना तेस तेकी बिन्न अर्था तेस लाई अज्ञान स्वरूप एउटा राथ स्वरूप मान्ने गर्चन सम्यमी ब्यक्ति अरूले बने या निशा सरवभूता नाम जो सवई का निमित्त अरूको निमित्त त्यो रात्री बने को छो त्यो रात्री लाई पनी तस्याम जागर ती सम्यमी अब ती सम्यमी ब्यक्तियरू तेती बेला मा उनियरू जागा रहन्चन अर्थात उनियरू ले जीवन को बास्तविक लक्ष को निमित्ता आमरो जीवन को बास्तविक ता कियो बन्नेकुरालाई बोध गरे र किये गर्दा खेरी मैले कस्ता कर्म गर्दा खेरी मैले जीवन को लक्ष प्राप्त गर्ना शक्दाचू मा किये कारण ले गर्दा खेरी मैले यो मानव जीवन प्राप्त गरे र मैले कस्ता कर्म हरू सास्त् हीत कर्म हरु गर्णु पर्ज बन्ने बारे मां उनियारु पुर्ण रुप मां सचेत हों चल। केवर आहार, निद्रा, भया, मैथुनादी कार्यामां मात्रै आपनो जीवन लाई, जीवन को यो महत्तो पुर्ण समाय लाई उनियारुले खर्च गरेका उंदैनां। तेस कारण यहां भगवान ले तेही कुरा बन्नों छा यस्याम जाग्रति भूतानी र जुन अबस्थामां अब ती प्राणी अरुले जस्ते यहुटा कुने जना बरले आपुले भोक लागे को बेलामां उसले खोजे को चीज प्राप्तक गर्यों खान चाय को चीज खान पा तेस पथी निद्रा लागे को बेलामा उसले आपनो निद्रा पूर्ति गर्न पायो बने तेत्ती लाई नहीं भोक मा खान पायो आनंद पुर्भक शुत्न पायो र मैथुनादी कार्या गर्न पायो बने तेस बाट तेत्ती बाटे उसले की बन्छ आपनो जीवन लाई बन् मेरो जीवन को लक्ष यत्ति हो और थात मैले जीवन मा जे जे चीज चाहाना गरेको थिए तेयो चीज मलाई प्राप्त बहएको चा और थात उसले यद्धेपी आपनो निमित्त तेयो जीवन यवटा कल्याण को मार्गमा पुरियाओने जीवन हो दाई तेयो जीवन को भोग जीवन को कर्मा गराई तेसले यवटा लक्ष मा पुरियाओन दाईना जासरी तेई खाना खाने र निद्रा आधि पुरा गरने कुरामा नहीं पशु पक्षियरू प्रसन्ना उंचन तिनी अरले तेत्ती बाटन है आपनो जीवन लाई दन्ने ठाने का उंचन पने यदी मा आपनो जीवन ले पनी ती पशु अरले गरने मात्राई कारिया लाई आपनो जीवन मा माने र मेरो निमित्त इ कारिया हरू नहीं मेरो निमित्त उपयुकता छन र मेरो निमित्त एती कारिया हरू मेले गरना सके बने मेरो जीवन पनी दन्ने उंच बने र जसले ठाने को उं पोछा? थेक हम जो आत्मा सम्य मीं चैना उसले बास्तविक ता जीवन को बुजेको चैना तरह कि शिमले बने हो बने भणे ौने 60 बहां वांची राखेको पालो보 बास्तमिक जीवन को मार्गा तिहां बेटी दाई ना तरा उँ एवटा ब्रह्म्मा रहे र अपनो जीवन लाई दन्ने ठानी राखे को उन्छा केही छेण को लागी पठाडी को गुरा तेले चिंतान करना सकताई ना पठी के ऊंचा बन्ने कुरा उशले तिहां सम्मा आपनो द्रिष्टि पुरियावनों सकताई ना मात्राई ततकाल को अबस्था लाई पशुवत कार्य green a पनी आपनो जिवन लाईंव ले दन्य ठानेगो अपनो जिवन लाईवी डिशिले उत्कृत्त थानेगो अब दे तेस कारण सा निशा आपाय का यतो मुने ध पसु बत कार्य गरेर, पसुले जस्ताई कार्य करेर पनी, खुने मनुश्य ले आपनो जीवन लाई धन्ने ठाने को छ बने, त्यस्तो जीवन लाई, त्यस्तो जीवन प्रती जो सम्यमी ब्यक्ति छ robić आत्म सम्यम मा रहे को ब्यक्ति छा तेस्ता ब्यक्ति ले तियो जीवन लाई युटा सार्थक जीवन बनेर देख दैनां तियो जीवन लाई उन्हें ले निशा बराबर निशा बनेको राथ्री अंदकार बराबर जहां अगाडिको मारगा बैटि दैना तेस्तो रूपमा उन्हेरोको शम्यमी व्यक्ति अरुको द्रिष्टी तेस्किसिम को होंचा जसले गर्दाखेरी आपनो जीवन को युटा सही मारगल लाई शत मारगल लाई उन्हेरले प्राप्ता गर्ना सके का उन् अर्थात आमी वित्र भयको तियो अज्ञान्ता तियो अज्ञान्ता को जुन जालो छ तियो जालो लाई पंचा आए रह तियो जालो लाई अटा आए रह वित्रको अंतर रिदाएको तियो बास्तमिक ज्ञान लाई उजागर गर्ना सके का उन्छन उजागर गरे का उन्छ रतिन को भुद्धी पनी तदनुशार को हुँँचा जो आत्म सम्यमी ब्यक्ति चान। तेस कारणी यहां भग्वान ले जुन सम्यमी बन्नको निमित्त यहुटा प्रक्रिया यहुटा विधी को निर्देशन गर्नुब। लग्या प्रक्रिया यहां भग्वान शीरिक्रिष्णा ले अर्जुनलाई बतावनुब। सर्वे भवन्तु शुखिनह, सर्वे संतु निरामया, सर्वे भद्राणि पस्यंतु, माकस्चित दुखबाग भवेत, अजुररुको दिन मंगलमाय बनोस, तन्यवाद। नमस्कार, तपाहिको आजा मा स्वागत्छ, म जोतिस आचार्य नाराण परशाद बन्डारी, संदैजें आजा पनी पंचांगर दैनिक राशी फल लेर उपस्तित भईशके को छुँ, शुरू करूँ आजा को पंचांग भाटां। आजनिती दुहजार अठातर साल, पूस्च उन्नाइस गते स्वंबार, तदनुशार बिहजार बाईस, जनवरी तीन तारिक, नेपाल संबत 1142, राच्छेस नामक संबत्चर, शुर्ये दच्छिनायन, हेमंतर इतु, पूस्ट शुकल पक्षे प्रतिपदाति थी, पूस्ट शाड़ा नचेतर शुरू उने छा, दुरूबा योग बिहाना साध बजेर तीन मिनेट शमा रहने छा, तेस्वची ब्यागात योग शुरू उने छा, किम्स्तुग्न करण, अननदादी योग मां उत्पात योग रहको छा, आजा चंद्रमा धनुराशी मां ब्र अब लागाउं, बारावट राशी हरु मां ग्रह हरुको प्रभाब आजागो दिन मां केकस्तु रहको छा बनने तर्फ, शुरू गराउं मेश राशी बाट प्रतिकुल राशी में हरुको राम्रो सायोग्र समर्थन प्राप्त हुने उनाले, कार्ये छेत्रमा पनी अत्यन्ते अनुकुल अवस्ता देखा परने छा, तेशे गरी आजाको दिन मां अध्यन अध्यापन था शिर्जन चिल कार्ये हरु बाट पनी, अब तेच्छे तुर प्रिश राशी लाब कर हुने देखीं छो संबंधमा पनी अजाको दिन मां थप सुमदूरता रा थप प्रगारता उनी देखीं छो, दामपत्य जीवन मां बने केई विश्वास को संकट को कायम रने हुनाले, केई समस्या हरु शिर्जना हुना सक्षन, परिश्तिति लाई विजार गरिरा अगारी बन्ध होला करकट रासी आर्थिक क्रियकला पहरुमा पनी आजाको दिन मां उच्छा हा जनक्वरदी प्रगति नहुने अवस्था राःको हुना ले आर्थिक संकट को पनी शामना छु़नो पनी अवस्था, तधाभी आजाको दिनमां बोली को बने सकरात्मक प्रभाब परणे देखीं छां अन्य ब्यक्ती हो लाई, आफनो प्रभावमा पारणा सकिन छबली को कारण ले गरदा सिहह रासी सिहह रासी, उने रोका लागि आजको दिन अनुकुल रखेन छब विशेश गरी प्रेमी-प्रेमी काको संबंधा मा आजको दिन मा थप शफलता प्राप्त हुने प्रेमी प्रेमी काको सात सहयोग ले महत्तपुना कारे हरुमा सिद्धी हुने संभावना पनी रायको देखीं छव टेसे गरिए धांपत्ते, जिबन मा, आजाको देनमा, बिग्रिय को संबंध पनी आजाको दिनमा सुमधूर भायराड जाने छटिवाय हरुले पनी अपेच्छी तुरुपमा शाय गरने छन रहा नया किषिम का अवसर हरु आमदानी का अवसर हरु पनी आजाको दिनमा प्राप्त गरना सकने संभावना रहागो देखीं छटु कन्या रासी करकट राशी उनेवर्गा लागी आजाको देन मा स्वास्थे मा केई परतिकुल्ताको अवस्थास सेरजाना उनसक्स, सत्रु हरूले खुड़्टा तान्न सक्षन रा आहना कारे हरू पुर्या उनी लागे का काम हरूमा पनी उनियोर्ट पुर्या उनसक्स तेसकारान अत्यनत चनार हो भायर अगाडी बन्डू अला, खर्च मा ब्रदी उना सक्ष तथा भी तेसले दिर्गाकालीन रुपमा बने रामरे पर्तिफल दिना सक्ष ने संबाव बना रएको छा, रा आजाको दिन मा विशेश गरी भाय तथा दाईगो सहग बाटा गरिये का कामले गरदा खेर अजाको दिनला के भाय पनी शक्रा आत्म कुरुपमा अगाडी बड़ावना मद्धत् गरने देखीन छो तूला राशी उन्हेरुकअलाग्या अजाको दिन मार सामाजिक तथा धर्मिक कारे मा समलगना उने योग राएको देखीन छो तेसे गरी आजाको दिन मा राजनितिक तथा सामाजिक शेत्र मा काम गरने हरुले पनी आपनो साख कायम आपनो इज़्यत जगाउना सकने छन रा आपना काम हरुको उचित मुल्यांकन होने छा समाज मा आपनो प्रभाप कायम राखना सगीने छा रा आमधानी का चेत्रहरुमा पनी आजको दिन मा बड़ोत तरी उने देहिन छा रा आर्थिक रुपमा मजबुत भयको हुनाले खर्चब मा बिरदी भय पनी तेसको संतुलन बने कायम उने देहिन छा ब्रिस्चिक रासी तेसलाई आजको दिन मा इस्थागित गर्रा अगाडी बन्नु रामरो उने देखींचा। तेसलाई आजको दिन मा अध्यन अध्यापन को छेत्राले पनी गरियेको मेने तनुशार को प्रतिभल प्राप्तर नहुने उन्दा आजको दिन कैई अनुपलब्दी मुलक भयको मानना सकिन्छा। धनु रासी धनु रासी उने उरका लागे आजको दिन अनुकुल रायको देखींचा। विशेशगरी काम गरने उच्छा हा उमंगमा विरदी उने देखींचा बने आजको दिन मा अत्यंते सक्रात्मक प्रभाब परने देखींचा। कार्य चेत्र का कुला गरने हो भाणे साथी सह कर्मी रुडे पने आजको दिन मा कार्य चेत्र मा सह गरने होणाले आफनो प्रभाब आपनो कार्यको मल्यաՙकां राम्रषंगा रुगा शामूब प्रस्तु दोना सकिन्छा। मकर रासी कुम्भ रासी कारणले गरदा खेरी आफुले गरे का काम हरु बाट पने अप्रेचित रुपमा नतीजा हरु परिणाम हरु प्राप्त नहुने अवस्तार रायको छा तथा भी मनने जन हरुको साथ सयोक बाट वने के राहत को अनुबती हुने देखीं छा मिन रासी कुम्भ रुपमा अगाडी बनने शा भने प्रेम प्रणय संबंधी संबंध मा पनी स्थप सुमधूरता थप प्रगारता रा थप उबलगदी आशिल गर्न सकीने शा योतन थियो तपाईंको आजा अंतर गत्र है रा आमिले बारावटा रासी को रासी फल प्रस्तुदगर्यों कुन रासी मा के कस्तो प्रभाप परेगो छा रासी फल अनुशार विचार गरे रा आपनो दिन लाई अनुकुल बनावना को लागी सक्रात्म कर्मा पनी गर्नुवला रह तपाई अरुको सबयको दिन मंगल मे रहोष मा पनी विदा हुना चाहांचु नमस्कार बन्यास्रजे कमल बेत्र विशान बेडू लक्ष्मस्त्री विदुपते पशुपांग जाय। नमस्कार यहारला इस्वागत्छ जोतिश विदामा आजको विशय प्रसंगलियर उपस्तित भायको छु मह जोतिश पन्नित विदुर नेवपाने। आजको विशय अलिकती फरक्षा मानव जिवन में मनुष्यलाई निन्द्रा किने आभश्यक पर्षा यो जोतिश शास्त्रकईत तरक बाट निकालियेगो विशय हो। आजको यो भूमन्नल में प्रिथिवी में मानव भरू का ग्रहागोचर अनुषार बारा उल्टा राशी र नवग्रहा में विवाजित गरियुको छु। एदी व्यक्ति लाई मेश देखी मिन सम्मन का व्यक्ति हरू को निन्द्रा कस्तो कस्तो हुँच। एदी व्यक्ति को शोहाब कस्तो हुँच। एवनोस मा परस्ण गईरायब पच्य। जशरी जीवन में हजुरले देराई कमाई गर्न हुँच। देरै धन्संपति शुन्चादी हिरा मती दाउलत रू जम्मागर्न हुँच। तरह हजुरुको मन में शांती भाये न भने। हजुरलाई कैले पनी अनन्द मशुच। तो अनन्द मशुच। तो अनन्द मशुच। जशरी भिहान ब्रह्म मुर्त में योग निंद्रावाट भ्योजीरा नित्य करम गर्दाई गर्दाई गायरा जब रात्री में हमी स्वयन गर्दाच। यानी सुत्त च। तो सुत्त खेरी कईयों ब्यक्ति हरलाई निंद्रावदाई था। तो घ्क्ति हर बिश्तार में च। कयला मवैली एर च। कयला is extend एता एर च। कयले उता हैर च। तरख सुत। तरह त्यों ब्यक्ति हर जाता हर जह सुत आई ब्यक्ति हरताई निंद्रावदाई है कारण की न होला कारण दें मत्यस्तों भायक होला श्रीमान स्रिमाति उनोंछा स्रिमाति जी घुर लगनुब हईकुच्टे श्रीमान जिलनिनरा आउँदाई ना कारण कीन हो आखिरो मानप्त मानप आउड़ बिस्तारा येवड़ै हो रूम कोठा येवड़ै हो बेलका खायको दाल बात तरकार येवड़ाई हो तर निंद्रा आउदाई किना अन्ना खरी त्यो गुरहा को गोचर अनुशार ले फरक पार्द दाईचे येदी मानवलाई निंद्रा को समस्या अनिंद्रा भयो वने मान्सिक्तना, डिप्रेशन अनेक प्रकार का समस्या अउँचा शरीर में अलस्यता पईदाउँचा रोग व्यादी हरूले घर्दसन शारई गार हुँचा जश्कारानले ती ब्यक्ति हरूले शाके समन रात्री में चाड़ेशन गारू परदाचा रोग विहान ब्रह्म मुर्त यानी पाँज बजे देखी ले रोग शुर्या उदायेको समय समन श्रयन गरी शाकन उठी शाकन पस ये शरी उठी शाकेर आपनू नित्य नईमित्यक सवचादी करम हरू गरी शाके पस्ची अनि ब्यक्ति ले आपना गुरू मंत्र गायत्री मंत्र हरू लाई ध्यान गरी पस्चाथ अनि एक घंटा दुई घंटा आदा तो ब्यक्ति योगा भ्यास करनू पाद से योगा भ्यास में बशेर अनि करम शकी शके पची अनि एक चिन ध्यान में जानू पाद से अनि ध्यान को विशय को बड़न गरेर गरी शाकनू छाई नूए कश्ता कश्ता रिशी मुनी विद्वान हरुले पनियस्कु बड़न कर सबनून आमित अर्द घंटा के जानना साथ अब ब्यागतिले राध भरी निन्द्र आयना सट पटी नी सट पटी को गारई गारववं थे त्यो ब्यागतिले केवलग एक घंटा पूपनेटी मारेर सब्सापादमाशनमा सब्साइन भने शुखाशनमा भशस अनि सुखासन मा व्यक्ति वशी शके पची अनि व्यक्ति ले अनि आपनो हिर्दयमा परव्रम्मा परमेश्वर भगवान को चिंतन गर्ष यो आम्रजुन तीलक धारन गर्षावनी आमले यो दुई अखाको बीचको भौँ तो बीचलाई केंदृत गरेर तक्क नेत्रबंद गरेर ओम् यस्तो प्रकारली त्यों व्यक्ति ध्यानमा बसुस। त्यों ध्यानमा बसता बसताई त्यों मांचे त्यां बड़ा हरावस। मां कहां चुँए मां घर मां चुगी मां मंदिर मां चुगी मां कुनाई बाटा तीराप चुगी क्याई सुधी भनेगो त्यों व्यक्तिलाई ग्यान नहोस। अनि एक घंटा सम्मन त्यों व्यक्ति त्यां हराई सके पचे त्यों व्यक्तिलाई बारा घंटा सम्मन सुतेको निंद्रको फल त्यलाई त्यस्न प्राप्त हुँजा। त्यों युगा भियास त्यों व्यक्तिले आजव गरोश, भोडि गरोश, परसी गरोश दीन प्रति दीन गरोश त्यों जरीं युगा भियास गरी शके पचिर और त्यों लहाँ रात्री में चटपटी भायो वने बने कुनी प्रकार को गारो भायो तेस्टाई क्वाष्ट भायो अनि शान्ती भायो अब जीबान में सपय कुरा चा तर निंद्र चाई भोग चाई ना भोग उरोग शोग ले व्यक्ति ग्रसीद भायो चावने चल्ला इस्टाई गारो हुँचा अब आमी शर्चा परिचर्चा गरों आउनस बार राशी मद्देमां कुन-कुन राशी को ग्राको इस्थिति अन्शारले ब्यक्ति कशरी इस्वायन गार्द था त्यों ब्यक्तिमां तो समय कथी-कथी घंडा निंद्र भन्नी विशय भन्ना पुर्वा आउनस ब्यक्ति को स्वयन गर्नी तरिका को बारी में जोती शास्त्रली कश्टो प्रकार को बड़न गर्द से जशारी ब्यक्ति सुत्ता खेरी लंपशार परे रशोतियों और गड़ा में गड़ा चड़ा रशोतियों अने उसले आपनो हस्तक कमल यानी हात लाई यरदायमा राख्यो बाने देगे त्यों ब्यक्ति लाई अइठान होंचा अईठान मने को थाचा रशोतियों लाई प्राइब शाल आउनी थितना आउनी पास अईठान बाई शरीर में आक्रमान गरेको जास्तू कश्ट हुन जिस्तो बारों वह बन्हें के पांचन थुल थुलाई दौक्टर लें भांचन इंजिन्डिर लें भांचन गुर्वाइजान पालोट लेपनी भांचन गुरुण आजमले ऐए अईटन बायो चल्न आया झाल आया अब अब तो भूद्परत कोई उमदा हिए योश्माया बाईबनी वाह बना आपने ते अनन्दका Satma सुम्हान करें, यह दैबरे गोड़ा में दैबरे गोड़ा चड़ायो यह गाजने यह हात लाई ट्रड़नमुनी ते अरक शुते वने निव्डे भद्रबलास में निन भड्रभी गियानी छे व्यक्ति को शवाब शरी रामर सबने को जानना पर अब व्यक्ति दाया करवट लेर एदी शूस्त सबने देखी व्यक्ति वकालत यानि नियाया सास्त्रमा प्रियाशा वयाया संबने को कूराया वह अडिक छ श अल्ड को जानना पर अधी ब्यक्ति देवरे तरभ उताहिनी तकिया राखेर तरशा conservative Phantom तो व्यक्तिको चैनी शारिरिक बनागोट में पाचन तंत्रमें तो व्यक्ति दरोछ वन्नी कुरागो चैनी बड़न थावन चैनी जब आमरो इडाड पिंगला नाम करेका नाड़ी अरू जब खुल चैनी तर त्यो नाड़ी दूइटाई खुलेका बेला आमा या ब्यक्ति देरै रुदन करताच दुख प्यक्ता करताच या ब्यक्ति प्रफूली दोंच अट्टा कोरेथ बास आजगर आहट ा बंद हीपनी ब्यक्ति गो सुषुपना नारी खुल्छ तो शुषुपना नारी जवळ ब्यक्ति को खुल्छ तो शमयमा ब्यक्ति ले सो Liberal आटेका कुलायारू संत्पुर्ण उष्क ह पुराव चैनी उल्ले दी प्रशहिलाई प्रशन वायर ततास्तु भंजबने बर्दान पनि लाग्षा। एकदम आत्म दुखेद भायर मन रुआयर नेत्रवाट अस्तु का धार प्रवाइद गररे दिव्यक्तिले दुखी आत्माले पुकारयो बने तेला इस्रापनि लाग्षा। इजो पनि लाग्थियो राजपनि लाग्षा र बोली पनि लाग्षा। द्यव्यक्ता आरुको पास्णापनि क्या थे रहा। तेही मनुष्या आरु ले इस्तूती गरी सगेजी प्रसंण बाइदीनी प्रसंण बाइची शुष्प्रनारी खुलनी रजा खुलनी बित्तिके उनार ले जनी आश्रिभाद्दीनी तता अस्तु बंजी लाइए प्रोदीद भायर आग भगवुला भायर जब स्राप देची साप लागने से भगवान वने को यह तो चीज हो आईश्वर्यस्य समग्रश्य बिर्यस्य यश्य सहस्त्रिय ज्यान बाइराग्ययो चाईवा शडाम भगा हत्रेता जो शंपुर्ण पुरागो ज्यान उनी नही तो प्रभु परमात्म भगवान नर नाराण वह तो अब आउनोर अजरुको मेश राशी को बारेमा कोस्तो प्रकार को ज्वती सास्रमा निंद्र को बारेमा बड़न करिये को चाईवा मेश राशी को श्वामी मंगल भाय का कारणले यह ता ब्यक्तिलाई केवल दिनमा चार पांच घंटा निंद्र भाय पुछे यह ब्यक्तिले खाय को चीज हरू इनर को मंगल श्वामी राइसको पाचन तंत्र कडा उनि भाय का कारले चाड़ो भना चाड़ो पचाऊंच राशी ब्रीष ब्रीष राशी का स्वामी भाय का ब्यक्ति हरू चैनी स्वाइन गर्दा खेरी अती शुगर शभा शांत भाता बरणमा श्वाइन गर्ण चाहांच यह ब्यक्ति हरू देवराज जव दोईंतका गुरू शुक्राचार्यको यो राशी परेगो कारणले इनलाई चैनी शांतर एकांत प्रियमा निंद्र लांकता चैनी आउनोस राशी मिथून मिथून राशी को जात्तक चैनी नाग बंदा माथी हेर्दा खेरी शुरा मांचे को चसतो होंचारे नाग बंदा तल्लो भाग में उठतीर हेर्दा खेरी चैनी चुण हेर्दा खेरी शुरी मांचे को चतो होंचारे जोति शास्र को बढ़ना एव ब्यक्त अरू बादचीद गरना बड़ा प्रीय होंचारे यह ब्यक्तिलाई भने रात्री मैं खासाई निंद्र त्यति लाग दाईना रहे बयचाइन भाई रंचरे दिमाग मां देर न तर्क वीतर्क भाई रंचारे आपनो अंग शरीर गोड़ा अरूपनी कता हिलाई रहाएगा हुँचा तो पनी शास्त्रमा बढ़न गरेगा हुचा। जल्ले आपनो चरण हरू देराईचानी हिलाउचानी तेसको दिमाग देराई बेचाईनी हुँचा। और यहता ब्यागती आपनो घर ग्रियास्तिको बारेमा देराई शोची रन्छानी हुचा। राशी करकट करकट राशी का जात्तक जात्तिका को लागी भने यो असलेशा परेको छर राक्षेट गण छा बने तो ब्यागती कडा खालको हुचा। यदी असलेशा राक्षेट गण को छाइडा बने तो ब्यागती स्वराशको हुचा। यो ब्यागती लाई भने देखी यो जात्तक जात्तिका आलाई चें कशाईला निंद्रा। रामर्शन पर्णी राक्षेला नपर्णी प्रखालको दुबई तर्ग हुचा बने यो शास्रमा बड़न दरियेगेज। अब आमनोस हमरो कडा राशी शिम्ब राशी। शिम्ब राशी का जात्तक लाई भने अली जित्न पर्णी सबाब को। अली तारकेकर कडा सबाब को संपुर्ण विशैलाई पर हटाएर अनि अनंद का सात्मा शुत्न चाहांचन। तरह यहता शिम्म राशी का बड़्टी सुत्नी सवायमा एक्राई सुत्न सबाब कोठायमा कोई नहीं कोई उनरलाई शाथी अवाशेवेवच्छाईंचन। राशी कन्या कन्या राशी का जात्तक को स्वामी भुदा। राशी का श्वामी भुदा। राशी का स्वामी भुदा। राशी का स्वामी भुदा। सांत प्रिय होन्चन र एकलाई सुत्न चहान्चन ब्रिशिक राशी का अब्यक्ति अरूपनी केबल चार घंटा सुति पूछाई नियरलाई मकर्र कुम्म राशी का अब्यक्ति भनिदेखी सुत्त मा बड़ा आनन्द का सात्म सुत्त चन। इरये बारव रासी मद्ध्यमा कुन-कुन रासी को सभाप्र कुस्तो-प्रस्तो प्रकारले इनिहरू निंद्रमा जानचंदर निंद्रा यख़योग निंद्रमा भगवा न पनि स्वाइनगारोंचा भम्नी विशे में आजा को विशे प्रसंग समय को पावन्नी सके का कारणली यहार को माजबाट विदा चांचू हस्त नमस्कार